हे दोस्तों, welcome to study IAS. और आज की वीडियो में मैं आप सभी के साथ डिस्कस करूंगा कि कैसे जो कोल है उसके प्राइसेस बढ़ रहे हैं और वो किस तरीके से इम्पैक्ट कर रहे हैं power sector को। अभी रिसेंटली दोस्तों आपको बता दूं कि Russia-Ukraine वॉर की वजह से जो प्राइसेस वगैरह हैं ये कोल के बढ़ रहे हैं, ऑयल के बढ़ रहे हैं, ओके, पेट्रोलियम वगैरह के बढ़ रहे हैं। तो ये क्या रीज़न है, क्यों ऐसा हो रहा है, और अगर कोल के प्राइसेस बढ़ते हैं तो power sector पे किस तरीके से असर करने वाले हैं, ये सब कुछ हम लोग डिस्कस करेंगे। और मैं दोस्तों बता दूं कि काफ़ी डिटेल में आपके साथ मैं आज की इस वीडियो में बातें डिस्कस करूंगा, जिससे कि आपकी अंडरस्टैंडिंग इस पूरे टॉपिक को लेके क्लियर हो सके। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर अच्छी लगती है तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा, जिससे कि उन्हें भी अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो और आप सभी का बेनिफिट हो सके। चलिए अब बढ़ते हैं आगे। ओके, आपके साथ बता दूं कि अनअकैडमी लाइट वर्जन आया है, जहां पे अगर आपका कोई वीक एरिया है और आपकी उसकी प्रिपरेशन करनी है तो आप अनअकैडमी के साथ सिर्फ उस पर्टिकुलर की प्रिपरेशन भी कर सकते हैं। कोई भी दिक्कत है आप हमारा जो STUDY IAS code है इसको यूज़ करके काफ़ी सारे बेनिफिट भी ले सकते हैं। साथ ही दोस्तों आप लोग को बता दूं कि ईएमआई वाली फैसिलिटी भी आप लोग के लिए अवेलेबल है, तो जो बच्चे इंटरेस्टेड हैं और थोड़ी दिक्कत आ रही है तो वो ईएमआई पे अपनी प्रिपरेशन को कर सकते हैं। और कोई भी दिक्कत है आप तो नंबर पे भी कॉल कर सकते हैं। आप लोगों के लिए यहाँ पे गाइडेंस प्रोग्राम भी लाया गया है दोस्तों, जो कि आप स्टार्ट हो चुका है, तो जल्दी जाइए रजिस्टर कीजिए। और साथ ही साथ अनअकैडमी स्टोर है जो कि दिल्ली में खुल चुका है, यहाँ पे भी आप जा सकते हैं, एक अच्छा एक्सपीरियंस आपके पास होगा। देखिए दोस्तों, इंटरनेशनल मार्केट की बात करें या डोमेस्टिक मार्केट की बात करें, दोनों ही जगहों पे जो प्राइसेस हैं कोल के ये बढ़ रहे हैं। क्यों बढ़ रहे हैं? क्योंकि Russia-Ukraine का जो कॉन्फ्लिक्ट है इसकी वजह से। अभी क्या है दोस्तों, जो भी यहाँ पे input प्राइस है जो कि इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर के लिए है और जो पावर distribution कंपनीज हैं उनके लिए जो इसके प्राइसेस हैं ये बढ़ रहे हैं। अब दोस्तों क्या होता है कि अगर ज़्यादा प्राइसेस बढ़ेंगे कोल के तो वो यहाँ पे जो स्पॉट पावर टैरिफ्स हैं India Energy Exchange का, वो भी बढ़ता हुआ दिखाई देगा। क्या रीज़न है, मेन आते हैं टॉपिक पे अपना और फिर डिस्कस करते हैं, काफ़ी कुछ डिस्कस करूंगा तो ध्यान से समझिएगा। देखिए दोस्तों, जितने भी हमारे यहाँ पे इंडियन पावर प्रोड्यूसर हो गए जो कि पावर प्रोड्यूस करते हैं, डिस्कॉम्स हो गए, और इसके साथ साथ हमारे डोमेस्टिक जो कोल सप्लाई करने वाले हैं वो हो गए, ये सभी इस टाइम पे बहुत बड़ी स्ट्रगल फेस कर रहे हैं। क्योंकि दोस्तों क्या हुआ है कि इंटरनेशनल मार्केट में भी जो प्राइस है कोल का वो बढ़ गया है। ओके, तो हमारे जो इंडियन के जो बड़े यहाँ पे डिस्कॉम्स हैं इनको दिक्कत हो रही है, डोमेस्टिक वालों को भी दिक्कत हो रही है, क्योंकि जो उनकी डिमांड है ओके पिछले छः महीने वाली, उसके लिए भी वो स्ट्रगल कर रहे हैं। अभी अभी हाई डिमांड है, आपको बता दूं कि डोमेस्टिक कोल के लिए, और हाई इंटरनेशनल प्राइस भी बढ़ रहे हैं, जिसकी वजह से जो रोलिंग पावर कट्स है ये हमें देखने को मिलता है काफ़ी सारे स्टेट में अक्टूबर 2021 से। और काफ़ी सारे यहाँ पे जो थर्मल पावर प्लांट है उनके पास भी जो उनका कोल का स्टॉक था ये भी ख़त्म हो रहा है।
अभी दोस्तों आप लोग को बता दूं कि कल मैंने एक वीडियो बनाई थी जहां पे मैंने आपके साथ डिस्कस करा था कि किस हिसाब से जो दिक्कत आ रही है श्रीलंका में, कि वहां पे भी जो पावर कट हो रही है, और वहां तो आपको बता दूं कि कम से कम 12-13 घंटे जो पावर कट हो रही है वहां पे लोगों के लिए, इतनी गर्मी के मौसम में भी। ओके, और साथ ही साथ ये आपको बता दूं कि उसकी वजह से लोग वहां प्रोटेस्ट कर रहे हैं। तो क्या ऐसा होगा कि इंडिया में भी श्रीलंका जैसी सिचुएशन आ सकती है? इस पे भी काफ़ी सारे डाउट आ रहे हैं और लोग इस बात को सोच भी रहे हैं कि अगला नंबर क्या इंडिया का है। डिस्कस करते हैं आगे कि क्या है रीज़न, किस वजह से हमें ये आगे देखने को बात मिलती है। अभी देखिए दोस्तों, जो हमारे यहाँ पे बताता हूँ कि जो कॉर्पोरेट के, आपको बता दूँ कि एक काफ़ी बड़े जो सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं और को ग्रुप हेड कॉर्पोरेट हैं आईसीआरए के, उन्होंने कहा है कि अगर ऐसा ही चलता है कि जिस हिसाब से जो कोल की सप्लाई है या फिर जो, जो कोल की पोजीशन है इस टाइम पे, जो लोगों की आप कह सकते हैं डिमांड है, ये नहीं पूरी हो पाती है, तो जो कोल इंपोर्ट की डिपेंडेंसी है दोस्तों power sector के लिए वो बढ़ती ही जाएगी और वो आपको बता दूं कि काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी अगर ऐसा ही आगे चलता रहेगा तो। और साथ ही साथ जब हाई डिपेंडेंसी रहेगी तो हम लोग एक्सपेंसिव इंपोर्ट कोल भी लेंगे, जिससे कि जो इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर हैं और जो यहाँ पे डिस्कॉम्स हैं वो एक सही कॉस्ट पे लोगों को यहाँ पे आप कह सकते हैं लाइट नहीं दे पाएंगे, इलेक्ट्रिसिटी नहीं, पावर नहीं दे पाएंगे, और उस वजह से उनको भी यहाँ पे हाई प्राइस पे भी पावर मिलेगी। ये सब बातें हैं जो उन्होंने बताई है। अगर हम लोग बात करें यहाँ पे एवरेज मार्केट क्लियरिंग प्राइस के बारे में पावर के, तो एक डे अहेड यहाँ मार्केट होता है, इसके बारे में मैंने वीडियो बनाई है, अच्छे से एक्सप्लेन भी कराया आपको, जिसने यहाँ पे हिट करा है 13.76 पर यूनिट। काफ़ी बड़ा प्राइस है, क्योंकि इससे पहले जो रहा था जब मार्च था उस टाइम पे ये जो प्राइस है आपका ये 3.86 था। आप देख सकते हैं कितना 3 से 4 गुना ज़्यादा जो है ये बढ़ चुका है प्राइस। आईसीआरए ने यहाँ प्रोजेक्टेड करा है कि कोई अगर स्पॉट पावर टैरिफ आता है तो ये लोग एलिवेट करेंगे 4 पर यूनिट को फिस्कल ईयर 2023 के अंदर, क्योंकि यहाँ पे जो कोल प्राइसेस है ये बढ़ रहे हैं। कंपैरेटिवली जो एवरेज है दोस्तों 2021 में 2.8 पर यूनिट था और इसको 4 पॉइंट की बात करी गई है, तो ये आप कह सकते हैं डबल हो हो रहा है। एक और बात दोस्तों, उन्होंने ये भी कहा कि जो इंक्रीमेंटल इम्पैक्ट है कॉस्ट का पावर सप्लाई के अंदर सभी डिस्कॉम्स के लिए, तो वो पूरे इंडिया बेसिस पे करा जा रहा है और एस्टिमेट लगाया जा रहा है कि लगभग 18 पैसा पर यूनिट जो है वो हमें रिटेल टैरिफ पे देखने को मिलेगा 2.6% का। बहुत बड़ा फर्क पड़ जाएगा दोस्तों। यहाँ पे आपको बता दूं, अंदाज़ा दे दूं कि अगर जो सप्लाईज हैं वो कम पड़ जाती हैं, ओके, अगर हम पे कम है तो वो कम लोगों तक पहुंचाएंगे और उस चीज़ को महंगा पहुंचाएंगे, क्योंकि अगर वो लोग इंटरनेशनल मार्केट से खरीदेंगे तो वहाँ पे भी उन्हें महंगा मिलेगा, तो उन्हें तो कहीं ना कहीं सामने लोगों को महंगा बेचना पड़ेगा, तभी उन्हें फ़ायदा होगा। नहीं तो ऐसा होगा नहीं कि जो इंटरनेशनल मार्केट में है वही सीधा दे दें। तो हम तक पहुंचने तक, आम नागरिक तक पहुंचने तक, रिटेलर तक पहुंचने तक जो प्राइस है ये बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे।
क्या इंटरनेशनल और डोमेस्टिक कोल प्राइसेस क्यों बढ़ रहे हैं, दोनों में ही क्या रीजन है? देखिए दोस्तों, बता दूं आप लोग को, जो वॉर है, डिस्ट्रप्शन जो हो रहा है, क्योंकि सप्लाई जो है कोल की रशिया के द्वारा होती है और इस टाइम पे वो पूरे तरीके से रिप्लेस्ड नहीं हो पाया है बाकी और सप्लायर्स पर। आईसीआरए ने ये एस्टिमेट भी लगाया है कि जो इंपोर्ट है कोल प्राइस का वो सेट गया है 45 से 55% पहले क्वार्टर में। और आईसीआरए ने ये भी बोला है कि कोल की शॉर्टेज जो है वो आप कह सकते हैं coal india में हो सकती है अगर यहाँ पे जो हमारे डोमेस्टिक कोल प्रोडक्शन वाले हैं वो 700 मिलियन टन जो है नेक्स्ट फिस्कल ईयर में ना निकाले तब। ओके, मतलब उनका अब तक तो 601 मिलियन टन आता है, ओके, तो उसको और बढ़ाना है उन्हें। और जो प्राइस है ऑस्ट्रेलियन कोल के लिए मार्च में जो डिलीवरी हुई थी दोस्तों वो ऑल टाइम हाई थे, मतलब कि उस टाइम पे थे आपके 330 जो डॉलर है पर टन के हिसाब से। और ऑस्ट्रेलिया और इंडोनेशिया जो है वो की सोर्स हैं इंडियन थर्मल पावर जनरेशन के लिए कोल इंपोर्ट पे, वहीं की कंपनीज हैं जहां से हम लोग इंपोर्ट करवाते हैं अपने कोल को। तो अगर दोस्तों वहां प्राइसेस बढ़ेंगे तो दिक्कत देखने को मिलेगी। ओके, और जिस हिसाब से यहाँ पे रशिया को रिप्लेस नहीं करा जाएगा तो और ज़्यादा हमें दिक्कत जो है वो देखने को मिलती रहेगी। देखिए जो प्राइस है डोमेस्टिक कोल के वो ज़्यादा बढ़ रहे हैं और जो ई ऑक्शन होता है दोस्तों जो कंडक्ट करवाया गया है बाय coal india लिमिटेड और अपने प्रीमियम्स के साथ उनका जो बेस लाइन प्राइस है ओके वो भी हमें यहाँ पे ऑल टाइम हाई देखने को मिला है जो कि 270 रहा है अभी 2022 में फरवरी में। और ये बताया गया है कि ये आगे इंक्रीज ही रहेगा, लगभग 300% तक पहुंच जाएगा मार्च 2022 में। तो इस हिसाब का जो एस्टिमेशन है ये लगाया गया है। अगर दोस्तों ऐसा ही रहेगा तो आगे भी जो प्राइसेस हैं ये बढ़ेंगे ही। बस ये देखना पड़ेगा आगे कि क्या होता है, किस हिसाब से हमारी गवर्नमेंट इस चीज़ से टैकल करती है और क्या आगे जो बातें हैं ये हमें पता लगती हैं। मैं आपको अपडेट देता रहूँगा, बने रहिएगा हमारे साथ। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही। Till then take care, good bye.